हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूँ Archana kitchen kanpur से। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिंडी की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी भिंडी बनेगी ये प्याज की और भिंडी बनाइएगा। प्याज में बहुत ही टेस्टी बनती है। आप पराठा या पूड़ी के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है ढाई सौ ग्राम भिंडी है। इनको अच्छे से धुल करके रख दी थी तो इनमें पानी अच्छे से निचुड़ गया है और मैंने एक एक भिंडी पोंछ करके इसे रखी है। तो पानी अच्छे से निकल गया है। तो बस भिंडी को मैं काट लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़े बड़े बड़े साइज़ में टुकड़े किए हैं और इसे काट के मैं रख देती हूँ साइड में। और यहाँ पर मैंने लंबाई में दो प्याज बड़े साइज़ के थे वो मैंने काटे हैं। तीन चार कलियाँ लहसुन की हैं, दो तीन हरी मिर्च हैं जो मैंने बारीक बारीक से काट करके रखी हुई है। आ गए हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया तो बस यहीं पे डाल देते हैं लहसुन और लहसुन को थोड़ा सा चटक जाने देते हैं कुछ सेकंड के लिए। और यहाँ पर साथ ही में डाल देते हैं प्याज। प्याज को हमको ज़्यादा नहीं भूनना है और लहसुन को थोड़ा फ्राई कर लेना है ब्राउन होने तक। और प्याज को हल्का ही भूनना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो मैंने मोटा मोटा कुछ प्याज काटा था जिससे कि प्याज हमारा गले ना, एकदम कुछ खड़ा सा रहे, बहुत ही अच्छा लगता है भिंडी के साथ में। तो बस यहाँ पर हल्का सा प्याज प्याज को फ्राई करना है और यहीं पर साथ में डाल देती हूँ जो मैंने हरी मिर्च काटी थी वो मैं डाल देती हूँ। डाल करके इनको फ्राई कर लेते हैं। और दोस्तों, हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मैं आपको हर दिन हमारी एक नई रेसिपी आप लोगों को मिलती रहे। तो बस यहाँ पर हल्का सा मैंने प्याज को फ्राई किया है और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ जो मैंने भिंडी काट करके रखी थी वो मैं डाल देती हूँ। डाल करके अच्छे से इन्हें मिक्स कर देते हैं और इन्हें एकदम बिल्कुल मीडियम साइज़ के इनको भूनने देते हैं। कम से कम पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से इन्हें फ्राई होने देते हैं। तो यहाँ पर ये पाँच से सात मिनट आ, आप देख सकते हैं मैं कर रही हूँ और इसे चलाती जा रही हूँ कि जिसमें कि नीचे हमारी जले ना। और इसमें पानी तो बिल्कुल नहीं डालना है, किसी किसी के यहाँ पानी भी डाल के बनती है। तो दोस्तों बिल्कुल सूखी मैं बनाऊँगी। और यहाँ पर अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेते हैं कम से कम पाँच से सात मिनट तक। तो ये मैं फ्राई करती रहूँगी इसी तरीके से। तो ये फ्राई भिंडी बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भिंडी जो हमारी थी वो एकदम बढ़िया से फ्राई हो रही है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिर से आप लोगों को याद दिला देते हैं कि अगर हमारी रेसिपी आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। तो यहाँ पर मैंने भिंडी को थोड़ी देर के लिए बंद करके इनको फ्राई कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर मैंने बंद की है और एकदम बिल्कुल गीली गीली बिल्कुल नहीं है। भिंडी किसी किसी के यहाँ के लिबलिबाने लगती तो दोस्तों लिबलिबा बिल्कुल नहीं रही है। और आप देख सकते हैं हमारी जो भिंडी है बढ़िया से फ्राई हो गई है। तो यहाँ पर मैंने आधी चम्मच से कम ली है हल्दी, एक चम्मच मैंने ली है धनिया और यहाँ पर आधी चम्मच से मैंने कम लिया है गरम मसाला और चटपटे के लिए मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है।
और यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है और सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर बढ़िया से मिक्स करना है और दोस्तों हमारी जो भिंडी है ना वो पाँच से सात मिनट में अच्छे से फ्राई हो गई हैं और एकदम बिल्कुल पक गई हैं। तो यहाँ पर मसाला डाल करके मैं तीन से चार मिनट तक इन्हें पकाऊँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने मसाले बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और मिक्स करने के बाद में इसे बंद करके पाँच से छः मिनट और इनको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और भिंडी हमारी है ना बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों दस मिनट के लिए इसे फिर से मैं बंद करके इसी तरीके से छोड़ देती हूँ। तो यहाँ पर गैस को बंद कर देते हैं, इसे दस मिनट के लिए छोड़ के रख देते हैं। और दोस्तों चलते हैं अब इसे फटाफट अब सर्व करते हैं। तो यहाँ पर हमारी भिंडी और बढ़िया से प्याज वाली भिंडी बन करके तैयार हो गई। तो दोस्तों हमारी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर कर लेना। और मैं मिलूँगी हर दिन एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।